गीत, नयनहीन को राह दिखाओ प्रभु, ओम शांति। ये गीत भी मनुष्यों का गाया हुआ है, परंतु अर्थ कुछ भी नहीं जानते। जैसे और प्रार्थना करते हैं, ये भी जैसे एक प्रार्थना है। और जो प्रार्थना करने वाले हैं वो परमात्मा को जानते ही नहीं। जो भी प्रार्थना करने वाले हैं दुनिया में, वो परमात्मा को जानते नहीं। और जो परमात्मा को जान जाएंगे वो कभी प्रार्थना नहीं करेंगे।
आप बच्चों को स्कूल में या कॉलेजों में प्रार्थना करते हैं, वो सब बेकार है, तो आप क्यों चलवाते हो?
बिल्कुल।
ये तो शिक्षा के अंदर पहला भाग आता है, उस परमपिता परमेश्वर को याद नहीं, प्रार्थना करो।
देखिए, प्रार्थना का मतलब होता है भिखारी।
क्या
जो भिखारी है वो प्रार्थना करता है,
<laughs>
ठीक है नहीं?
क्या
उसे कुछ चाहिए मेरे भाई, मैं क्या क्या मैं आपको, जिसे कुछ चाहिए वो प्रार्थना करेगा।
नहीं, वो ठीक है,
और बच्चा कभी बाप से प्रार्थना करता है?
नहीं कर
बच्चा भी पैर छूता है, नमस्कार करता है, गुड, गुड मॉर्निंग बोलता है।
पैर छूता है, परंतु गुड मॉर्निंग बोलता है, ठीक बात है। परमात्मा अपने बाप का कहना भी मानता है, ठीक बात है, परंतु वो कभी बाप से प्रार्थना नहीं करता। वो कहता है ला के दो।
तो एकदम ऑर्डर दे देता है,
हाँ,
आप कहीं बाप से जुदा होकर कहीं जॉब कर रहे हैं, आप पूजनीय पिताजी को चरण वंदना नहीं करते हो?
ये, ये फिर, ये फिर वही आ जाता है मूर्खता, ठीक है नहीं? यही तो अज्ञानता है।
बेड़ा गर्क कर रहा है जनता की शिक्षा के बीच में डाल के रोड़ा।
देखिए भाई जी, देखिए भाई जी, बात यहाँ आती है कि चाहे पूज्य पिताजी लिखो, परम पूज्य लिखो, परम पूज्य केवल और केवल एक परम आत्मा है, बाकी कोई परम है नहीं।
तो आदर्श शिक्षण करना बहुत बेहतर है। हाँ
कहे जाओ आप सिपाही को हवालदार बोले जाओ, आप सिपाही को जनरल बोल दो, क्या फर्क पड़ता है
नहीं, कैसे बोल दो, सूट हो जाएगा,
बोल देते हैं आजकल।
भाई?
या आप ही बोल दो, जो नहीं जानता वो बोल देगा, लेकिन जो लेवल में है।
हाँ बस नहीं, बस समझे, मैं यही, यही तो, यही तो बता रहा हूं। अब जो नहीं जानता, आपकी जवाब से समझ में आ रहा है ना आपको कि जो नहीं जानता वही तो कह रहा है परम पूज्य पिताजी। यदि उसे पता हो कि परम पूज्य तो सिर्फ एक परमात्मा है, परम कोई दूसरा हो नहीं सकता, वो बोलेगा ही नहीं। अज्ञानी है वो, मूर्ख है वो। अब मूर्ख कुछ भी बोल सकता है, उसको कुछ नहीं कह सकते।
कितने कितने संत साधु हैं जो परम पूज्य लिखते हैं, पूजनीय लिखते हैं, परम लिखते हैं कि नहीं?
भाई मेरी, मैं क्या बता रहा हूं ना, मैं, मैं वही बता रहा हूं ना कि जो जानता है वो सिपाही को जनरल नहीं बोलेगा।
भाई ठीक है, तो सुट्टा क्यों मार रहा हूँ?
सट्टा नहीं मार रहा हूं, मैं आपको सच बता रहा हूं, क्योंकि जो चीज जानता नहीं वो तो कुछ भी बोल सकता है ना। आप उसको कुछ नहीं कह सकते, भाई इस-, इसको पता नहीं है कौन क्या है, किसको क्या बोला जाता है। तो हर एक चीज का अपना ना जानना ही तो अज्ञान है।
तो अनजाने में कोई बोल दिया है तो उसको भी माफी है नहीं है?
माफी है, सजा क्या दे जा रहे हैं। अब बाबा ये थोड़ा कहता है, कहता है भक्ति जो कर रहे हैं उनको करने दो।
करने दो।
बाबा इसलिए कहता है जो
भक्ति तो पहला दर्जा है ही, ज्ञान तो बाद में है, पहले तो पहले सबसे पहले भक्ति का ही आता है। कोई भी सैंपल आप कहीं भी लो,
बारह पहले बजते हैं कि एक पहले बजता है, बारह पहले बजते हैं कि एक पहले बजता है?
हैं बारह बजने के एक ही बजेगा पहले, तभी तो बारह बजाएगा।
<laughs> तो बारह बजेगी तो अब एक आएगा, मतलब ये भी कह सकते हो, मतलब दोनों सच है, पर ध्यान देना है कि नियम क्या है। नियम सिवाय परम, हाँ, नियम सिवाय सच्चाई सिवाय परमात्मा के कोई नहीं बता सकता था।
सच्चाई क्या है?
अब परमात्मा ने आके ये सच समझाया कि परम मैं हूं। वो दुनिया वाले परमात्मा को जानते नहीं तो किसी को भी परम कह देते हैं, जब जानते नहीं तो। तो अगर परमात्मा को जाने तो सब कुछ जान जाए, फिर वो गलत नहीं बोलेंगे ना। सिर्फ परमात्मा कह देते हैं, परंतु उनके जीवन का कुछ भी तो पता नहीं कि आखिर परमात्मा कौन है, क्या करता है, कहां से आता है, कहां जाता है, हमारा क्या लगता है, कैसे हम उसको बात करें, कैसे हम उससे मिले, ये कोई भी नहीं जानता। और जो नहीं जानता उन्हीं को कहा जाता है नयनहीन हुए ना। उनको पता नहीं तो उन्हीं को नयनहीन कहेंगे ना। बाकी ये थोड़ा ना कि आंखें नहीं है, ये आंखें तो सबको हैं सारी दुनिया में। तब उन्होंने गीत बनाया, बाबा कहते उनको पता नहीं, ये गीत बना तो दिया उन्होंने, नयनहीन को राह दिखाओ प्रभु। कौन से नयनहीन? जिनके पास ज्ञान का तीसरा नेत्र नहीं है। ये दो आंखें तो सबके पास थी, जिन्होंने गीत बनाया उनके पास भी थी।
सूरदास के पास कहाँ से आंखें होती है?
भाई सूरदास ने ये गीत नहीं बनाया, सूरदास के लिए ये गीत नहीं बनाया, ये इन दो आंखों वालों के लिए गीत बनाया कि तुम अंधे हो, तुम्हें पता नहीं है क्या करना है क्या नहीं करना है। अब परमात्मा आकर तुम्हें वो सच्चा रास्ता दिखा रहे हैं, ये इनके लिए है। तुमको अब ज्ञान का तीसरा नेत्र मिला है, ये है तीसरा नेत्र। जिस तीसरे नेत्र के ना होने के कारण वो नहीं जानते कि परमात्मा कौन है।
वो सबको परमात्मा कहते फिरते हैं, पत्थर को भी परमात्मा कह देते हैं। किसी पत्थर को गंगा जी में डुबो के चौराहे पे रख दो, वो भी भगवान हो गया, ठीक है ना।
भगवान है।
अब जिसको भी भगवान कह जाओ, अब सच तो ये है ना कि वो भगवान नहीं है, परंतु अब बना दे तो बना दे। अब नेपाल से पत्थर उठा के लाए काला सा, उसको टेढ़ा मेढ़ा काट पीट करके और बना दिया राम, ये लो जी, उसको पहना दिए हीरे जवाहरात सारे सोने, बोला उसके इतना महंगा श्रृंगार है, बस कर दो, क्या करना है।
राम बना।
सारे उसको देखने के लिए जा रहे पागल होकर के। ठीक है, तुमको अब ज्ञान का तीसरा नेत्र मिला है कि राम परम पिता परम आत्मा है, जिसका शरीर नहीं, जो आकर के सारे संसार का कल्याण करता है, जो आकर के राम राज्य की स्थापना करता है, जहां किसी को दुख नहीं होता, सब सुखी होते हैं। इसलिए तुमको क्या कहा जाता है? त्रिनेत्री। तुम्हें कहा जाता है त्रिनेत्री। दुनिया में भल मनुष्य ये अक्षर कहते हैं कि तीसरा नेत्र, तीसरे नेत्र का जिक्र दुनिया वाले करते हैं, परंतु ये तीसरा नेत्र कहाँ होता है, क्या होता है, पता नहीं। और चित्रकार क्या करते हैं, एक तीसरी आंख यहाँ पर और बना देते हैं, ले भाई एक और आंख निकाल दी, ठीक है नहीं।
हाँ दिखाते हैं।
शंकर के पास तीसरा नेत्र था, बस तीसरा नेत्र खुलते ही क्या हो गया, किसको भस्म कर देता है ये उनको समझ में नहीं आया।
भस्म कर देता है।
तीसरा नेत्र खुलते ही अज्ञानता का अंधेरा भस्म हो जाता है, पाप भ्रष्टाचार सब भस्म हो जाता है, आसुरी दुनिया खत्म हो जाती है। अब ये उनको समझ में नहीं आया कि वो तीसरा नेत्र आग निकालेगा, परंतु जो आग निकलेगी उससे अपनी बुराइयों का, अपने अवगुणों का, अपने आसुरी संस्कारों का क्या करना है, विनाश करना है, जला देना है, खत्म कर देना है, भस्म कर देना है, राख भी नहीं छोड़नी उसकी।
जलाकार वो भी गंगा जी में बहा।
हाँ, दुनिया में भल मनुष्य ये अक्षर कहते हैं त्रिनेत्री, त्रिकालदर्शी, त्रिमूर्ति, परंतु अर्थ कुछ भी नहीं जानते। जैसे कहते हैं साइंस और साइलेंस का आपस में क्या संबंध है?